कैसे हैं आप लोग? Allahabad High Court का यहाँ पे एक ऑर्डर आया है that cow protection should be fundamental right. यहाँ पे क्या बोला है जज साहब ने, इस चीज को यहाँ पे पूरी तरीके से देखने की कोशिश करेंगे। अक्सर अगर पिछले कुछ सालों में आपने इस प्रकार की न्यूज़ सुनी होगी कि कोई कुछ मुस्लिम लोग काऊ के मीट के साथ पकड़े गए, वो काऊ को मार के मार्केट में बेचने के लिए ले जा रहे थे, जब मांस के साथ पकड़े गए तो उनकी मॉब लिंचिंग कर दी गई, उनको मार दिया गया। फिर कभी-कभी इस बात के ऊपर भी बातचीत होने लगती है, बहुत सारे बुद्धिजीवी आपको व्यू पॉइंट देते हुए देखते हैं कि पूरी पूरी दुनिया में काऊ का मीट मिलता है तो इंडिया में क्यों काऊ का मीट खाने से रोका जाता है जो लोग खाना चाहते हैं। अगर आप यहाँ से फ्लाइट पकड़ के बैंकॉक या टर्की चले जाओ या किसी भी दूसरे देश में चले जाओ, वहाँ पे मैकडॉनल्ड्स के अंदर बीफ बर्गर बहुत कॉमन होता है। तो इंडिया में अगर मुस्लिम्स या फिर कोई और धर्म के लोग या फिर इनफैक्ट हिंदूज ही अगर बीफ खाते हैं तो उनको क्यों मना किया जाता है। सबसे पहले तो मैं आपको बीफ की परिभाषा बताता हूँ। इंडिया में जो बीफ होता है ना, आप कह लो कि काऊ के मीट को तो कहते ही हैं बीफ, इंडिया में बफेलो के मीट को भी आप बीफ कहते हो, लेकिन ज्यादातर अगर आप पूरी दुनिया की आप बात करोगे तो पूरी दुनिया में मेजरली काऊ और बुल, बुल मतलब काऊ का मेल काउंटर पार्ट, तो काऊ और बुल के मीट को ही बीफ बोला जाता है पूरी दुनिया में। एक इंडिया और आसपास के एक दो ही ऐसे देश हैं जहां पे बफेलो के मीट को भी बीफ बोल दिया जाता है, बट ज्यादातर अगर दुनिया में कहीं पे भी अगर आप जाके बीफ देखते हो तो वो बीफ काऊ का मीट होता है। पोल्ट्री और पॉर्क के बाद बिकने वाला तीसरे नंबर का जो सबसे ज्यादा मीट है वो आपका बीफ का मीट है पूरी दुनिया में। तो यहाँ पे रिसेंटली Allahabad High Court के सामने एक केस पहुंचा। एक जावेद नाम का पर्सन था, इसके ऊपर ये इल्जाम लगाया गया कि इसने काऊ को स्लॉटर किया, पहले तो उसकी गर्दन काटी, फिर उसका मीट भी उसके पास से पकड़ा गया, और इस प्रकार के बहुत से इल्जाम इस पर्सन जावेद के अगेंस्ट पहले भी लग चुके हैं। तो जस्टिस shekharkumaryadav के सामने उस पर्टिकुलर पर्सन की बेल एप्लीकेशन गई थी। बेल एप्लीकेशन यहाँ पे रिजेक्ट कर दी यहाँ पे जस्टिस shekharkumaryadav ने। जस्टिस shekharkumaryadav का क्या बोलना है कि देखिए, fundamentalrights सबके हैं, तो अगर कोई बीफ खाने वाला पर्टिकुलर पर्सन है, उसका ये फंडामेंटल राइट है कि वो बीफ खाना चाहता है, जिसके बेसिस पे बहुत सारे बुद्धिजीवी इंडिया में बोलते हैं कि हाँ भाई बीफ खाना अलाउड होना चाहिए। तो at the same point of time वो लोग जो कि गाय की पूजा करते हैं, वो लोग जो कि गाय पे इकोनॉमिकली डिपेंडेंट है, उनका भी ये फंडामेंटल राइट है कि भाई गाय को ना मारा जाए। तो अगर खाने वालों का फंडामेंटल राइट है तो जो उस गाय की पूजा करते हैं और ओवरऑल उसके ऊपर इकोनॉमिकली डिपेंडेंट है, उनका भी फंडामेंटल राइट है कि गाय को ना मारा जाए। ये जो पर्सन था जावेद, इसके ऊपर एक तो सेक्शन 379 ऑफ द आईपीसी, ध्यान से सुनते जाइए, मैं बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट ही बताऊंगा, ज्यादा फालतू चीजें बताऊंगा नहीं। Section 379 of the IPC theft यानी चोरी की बात करता है, और section 3, 5 and 8 of the prevention of cowslaughter act के अंदर जावेद नाम के पर्सन के अगेंस्ट इल्जाम लगाए गए। यहाँ पे बेल इसकी डिनाई कर दी गई है और साफ-साफ यहाँ पे बोला है कि अगर आप कोई ऐसा ऑफेंस इंटेंशनली सोसाइटी में होने देते हो जो कि किसी एक पर्टिकुलर कंसीडरेबल रिलीजन की जो भावनाएं हैं उनको ठेस पहुंचाता है, तो ओवरऑल आप सोसाइटी को अंदर से कमजोर कर रहे हो, आप सोसाइटी की हारमोनी को अंदर से तोड़ रहे हो। ऐसा यहाँ पे जज साहब ने बोला। जज साहब ने यहाँ पे एक और बात बोली कि देखिए, अगर आप फंडामेंटल राइट की बात कर रहे हो तो फंडामेंटल राइट्स में राइट टू लाइफ हमेशा राइट टू किल के आगे आएगा। तो एक आदमी अगर गाय को खा रहा है तो ऑब्वियस सी बात है वो उसको किल करने के राइट को मांग रहा है। अब वैसे तो देखिए किसी भी जानवर को नहीं किल करना चाहिए, सिर्फ गाय की ही क्यों बात करो, फिर तो चिकन मटन कुछ मत खाओ भाई, वो भी तो जानवर ही है, उनके अंदर भी जान है, उनको आप मार के खा रहे हो। बट खैर वो चलो एक बिल्कुल ही डिफरेंट इशू है। तो अगर राइट टू किल और राइट टू लाइफ में अगर इंपॉर्टेंस देने की बात आए, प्रेफरेंस देने की बात आए, तो जज साहब ने बोला कि भाई राइट टू लाइफ को प्रेफरेंस दी जाएगी। तो जो लोग ये बोल रहे हैं कि हाँ भाई आप गाय को ना मारो, उनको प्रेफरेंस मिलनी चाहिए। प्लस यहाँ पे जैसा ये भी बोल रहे हैं कि देखिए काऊ एक यूजफुल जानवर है, उसका डंग और यूरिन एग्रीकल्चर में काम आता है, बहुत सारी मेडिसिन उससे बनाई जाती हैं, ठीक है। तो ओवरऑल एक गाय अगर बूढ़ी भी हो जाती है तो भी यूजफुल है। At the same time Hindu community के उन लोगों को जो कि गाय का मांस खाते हैं, या फिर वो लोग जो कि गाय से जब काम निकल गया, उसने दूध वगैरह देना बंद कर दिया, तो उसको खुद जाके कसाईयों को बेच देते हैं या फिर सड़कों पे खुला छोड़ देते हैं, तो वो पॉलिथीन जैसी चीज़ें खा के बीमार पड़ जाती है, ये आपकी सड़क पे पड़ी गंदगी खा के बीमार हो जाती है। तो इन लोगों को भी डांट लगाते हुए बोला जज साहब ने कि भाई अगर आप गाय को अपना डिवाइन एनिमल मांगते हैं तो कम से कम उसको आप प्रोटेक्ट करिए। प्लस यहाँ पे ओवरऑल मुस्लिम्स के लिए भी यहाँ पे जज साहब ने बोला है कि भाई मुस्लिम्स ने भी गायों की इंपॉर्टेंस को माना है। अगर आप देखो तो पांच ऐसे मुस्लिम राजा हैं जिन्होंने Cow Slaughter को बैन करके रखा था। बाबर, हुमायूं और अकबर, इन तीनों ने काऊ के सेक्रीफाइस को प्रोहिबिट कर दिया था। तो सोचिए, ये जो हुमायूं, अकबर और बाबर, ये जो रूलर्स थे, ये इनका सेक्युलर ही कैरेक्टर था ना, वो मुस्लिम रूलर्स थे, उनके कल्चर में खाना था, बट उन्होंने तब भी स्लॉटर को बैन किया क्योंकि वो ओवरऑल पूरे देश के लिए सोच रहे थे। तो यहाँ पे भी जज साहब का बोलना है कि अगर Cow Slaughter बैन हो जाता है तो इसमें प्रॉब्लम क्या है। प्लस नवाब ऑफ मैसूर हैदर अली, इसने भी Cow Slaughter को एक पनिशेबल ऑफेंस बनाया था। और समय समय पे सुप्रीम कोर्ट ने और बहुत सारे जो नियम कानून बनाए गए पार्लियामेंट और लेजिस्लेटिव असेंबली के द्वारा, इसमें यह बोला गया कि भाई ऐसे रूल बनाए जाने चाहिए जो कि काऊ को इंटरेस्ट को बनाए, Cow protection की बात करें, काऊ की प्रॉस्पेरिटी की बात करें। हमारे देश में जितनी भी गौशाला है, काऊ शेड्स हैं, वो खराब पड़े रहते हैं, उनका मेंटेनेंस नहीं रहता, तो गवर्नमेंट गौशाला तो बना देती है बट उस गौशाला को फिर मेंटेन नहीं किया जाता है। तो ये सब बातें यहाँ पे ओवरऑल जज साहब ने करी हैं। और एक ऐसा देश जहाँ पे बहुत सारे अलग-अलग धर्म के लोग रहते हैं, तो अगर कोई एक ऐसी चीज़ है जो किसी एक पर्टिकुलर धर्म के सेंटिमेंट्स को हर्ट कर रही है तो वो नहीं करनी चाहिए, क्योंकि कोई भी एक ऐसी चीज़ जो कि धर्म के नाम पे सोसाइटी के अंदर डिस्टर्बेंस ला सके वो अलाउड नहीं होनी चाहिए। अगर आप बीफ नहीं खाएंगे तो आपकी कोई जान नहीं जाने वाली है। तो इस प्रकार की बातें यहाँ पे जैसे आपने बोली है, मैं आपसे ये जानना चाहूँगा ओवरऑल आपका इसमें क्या राय है। आप खुले अपने मन से एक प्रॉपर लॉजिक से ये बता सकते हो कि आप क्या सोचते हो कि भाई काऊ किलिंग एक फंडामेंटल राइट होना चाहिए या नहीं होना चाहिए? Cow protection fundamental right होना चाहिए या नहीं होना चाहिए? इलाहाबाद के हाई कोर्ट का जो जजमेंट आया आपको किस हद तक सही लगता है? अगर इसके खिलाफ पिटीशन सुप्रीम कोर्ट में जाती है, जो कि जाएगी, एक्चुअली में बेल पिटीशन के ऊपर Allahabad High Court ने यह बात बोली है। फाइनल जजमेंट के बाद ही फिर सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन जाएगी और हो सकता है सुप्रीम कोर्ट में सीधे सीधे पिटीशन फाइल हो जाए, क्योंकि अगर एक हाई कोर्ट ने इसको फंडामेंटल राइट बोल दिया तो fundamentalrights का जब वायलेशन वाली बात आती है तो सीधे सीधे केस सुप्रीम कोर्ट में चला जाता है। तो मोस्ट प्रॉब्ली इसकी पिटीशन सुप्रीम कोर्ट में जाएगी जाएगी। आपको क्या लगता है कि ओवरऑल इस चीज़ को लेके आपका क्या कहना है? और ये एक्चुअली में बहुत सेंसिटिव मुद्दा है, इस तरीके की चीज़ों को लेके देश में दंगे भी हो जाते हैं, तो जिन चीज़ों को लेके देश में दंगे हो जाते हैं उनको अवॉइड कर दिया जाएगा तो उसमें कोई बड़ी प्रॉब्लम है नहीं। Will forward to your comments. देखते हैं भाई आप लोगों का इस चीज़ को लेके क्या व्यू पॉइंट है। Thank you for watching friends, I hope इस न्यूज़ से कुछ भी आपको मीनिंगफुल जानने को मिला होगा। Have a great day friends, good bye, take care.